नमस्कार उत्रप्रदेश की खबरों के मेगा बुलिटिन में आपका स्वागत है। नमस्कार उत्रप्रदेश की खबरों के में आपका स्वागत है। नमस्कार उत्रप्रदेश की खबरों के में आपका स्वागत है। इसी के साथ ही पुलिस ने गिरफतार अभ्युक्तों के पास से भारी मात्रा में मादक पदार्थ और एक अदद अवहत तमंचा और दो अदद कार्टूस भी बना मत किया है। इसी के साथ ही पुलिस ने गिरफतार अभ्युक्तों को जेल भेज दिया है और आगे की कारवाई में जुट गई है। तो आपको खबर बता रहे हैं ये खबर है जहां पर कानपूर देहाद की जहां खाना भुबनीपूर पुलिस और स्वाट टीम की तरफ से सगन चेकिंग अभ्यान के तोरान तीन नफर अभ्युक्तों को गिरफतार किया गया है। इसी के साथ ही पुलिस ने गिरफतार अभ्युक्तों के पास से भारी मातरा में मादक पदार्थ और एक अदद अवहत तवंचा और दो अदद कार्थूस भी बरामत किया है। हमारे संबादाता मुहम्मद असीफ ने खास बाच्छित के। इस दोरान क्या कुछ कहा अशुकुमार असीफ ने यह आपको सुनवाएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता रहे हैं कि जैसे जैसे उत्तर प्रदेश में चुनावी सरगर्मिया तेज गुती जा रही हैं। अशुक कुमार को प्रत्याशी के रूप में मैदान में उतार दिया है। उत्तर प्रदेश पूपसाशन के दिप्टिस सेकेटरी हैं। सर बहुत-बहुत स्वागर्ट आपका निजबॉल इंडिया में। ऐसा मैसूस कर रहे हैं चंशिकर भाई ने आपको दावेदार 106 का समझा। मैं बहुत अच्छा मैसूस कर रहा हूं उन्होंने मुझ पर भरोसा कर रहे हैं। क्या लगता है 2022 में कौन बन सकता है मुख्यमंत्री। अब ये तो कहना भी मुश्किल है क्योंकि परणाम के बाद ही पता पड़ेगा और परिस्तिति ऐसी हैं कि हर जगे से एक दूसरे पार्टी में लोग आ जा रहे हैं तो जब परणाम आएगा तब जो है कोई मुख्यमंत्री बनने की इस्तिति पता पड़ेगी क्या होगा पहले से किया जाना भी कुछ भी संबब नहीं है जाने जाता है कि आप डिप्टिस सेकेटरी रहे उत्रपेदेश शासन के तो कैसा रहा कि आपको क्या लगा कि आप राजनीती में आए पहले से था या अचानक हुए आप जी नहीं वह अचानक ही ऐसा हुआ वैसे मैं पहले भी बाम से बगए बाम से और जो है अन्य संस्ता के जो नेता होते हैं वो स्फर्प अपने ऐसी कमरों में बैठके अपने मेलों में बैठके या अपने कार्यालों में बैठके इस फोनों से ट्विट करते हैं अगर किसी की परेशानी होती है कोई गरीब है दलता है या जिसको देश प्रदेश में सताय जाएंगे चंशेकर अभी बहुत नए हैं और मायावती को क्या वहरा पाएंगे वोट वो अपने समर्थ में ले पाएंगे ऐसा है बेन मायावती की इस्तिति क्योंकि वह हमारी भी सम्मानेट और हम भी बहन मायावती से दो-तीन वार मिल चुके हैं उनका अच्छा वो रहा है लेकिन इस अबदी में उनके द्वारा काफी ऐसा देखने को मिला है कि उनके द्वारा बर्तमान जो है सरकार के बिरुद्ध जो भी उन्होंने गलतियां की हैं या जो भी प्रदेश में अपराद बड़े या जो भी घटनाएं गटी उन्होंने जो के द्वारा दर्जी नहीं कराई गई है विकास है या आई दोगनी आई दोगनी नहीं आई दोगनी कभी किसी की नहीं हुई है सिर्फ यह कागजों पर चलता है मामला बेरोजगार बेरोजगार ही रहा है अगर यह अगर उसको रोजगार मिला होता तो बाजबा सरकार में तेले में दददस किलो अनाज और ददस किलो यह चीज़ बतरत क्यों जी जाती है लेकिन लेकिन रास्टे अध्याज वीजी पीके जेपी नड़ा जी ते कहते हैं डवल एंजन की सरकार राशन घरगर पहुंच रहा है और यहीं तो मैं कह रहा हूं राशन घर कि उनको अपंग बना रहे हैं क्योंकि वो यह चाह रहे हैं कि बस सर्फ इसी पर निर्वर रहे हैं उनको अगर इसता ही रोजगार मिल जाएगा तो उसकी जरूरती क्या है तो क्या लगता है चुनागायो की जो निर्देश अनुसार है के डो टू डो और जो कुरोना काल ओमी कुरोन लगातार चला है इसके सतर तागले आप किस तरीकी से अपना परचार कर रहे हैं हम जो है डोर टू डोर मात्र दो तीन लोगों के साथ जाते हैं और दूर दूर से उनके मुख्य मुख्य ब्यक्ति हैं जो गाम के हैं गाम के कई गामों से जुड़े हुएं सरफ उनी से बात करते हैं क्योंकि ज़्यादा भीड़बार बढ़ाना जो है निर्मानी निर्वाच सभी पार्टियां उत्तर प्रदेश्ट में सत्ता वापसी के लिए एक रिजाने का काम करती है कहती है कि हम विज्ञी मुफ्त करेंगे किसानों को बिलमाफ करेंगे जबकि ये एजेंडा आम आदमी पार्टी का है और सभी पार्टीयां कर रही है ऐसे में आपकी पार्टी का क्या एजेंडा है 2022 के लिए देखिए मेरा ये कहना है जो लोग ये कह रहे हम मुक्त करेंगे इदर आपको विजली मुक्त कर सकते हैं मुफ्त में दे सकते हैं लेकिन उसी पैसे को निकालने के लिए आपको दूसरे दूसरे कौने से आप पर ही टेक्स बढ़ा के उसको आपसे ही लेने आपका इशारा अगर मैं मान सकूँ जिस तरीकी से पैट्रोल बढ़ाया पैट्रोल की मत दाम करी या दाम कमनी जो बढ़ाय और वहीं पर जैसी परिपेट कमपनिया मुबाइल की यह पर पैसा बढ़ा दिया गया यह है के आप इदर कान पकड़ रहे ऊधर कांसे निई उदर खीच रहे इदर खीच रहे इंदर सेला रहें उदर खीच रहें जनता का दर्ड है मर भी खुद लगाएं जी कहने का सब्सक्राइब कर रहें और दूसरी उसको सी उसी सही खीच रहें जो उसके लिए पायदे की बाद कर रहें वह सर्फ जंता का पैसा इसर उतर जंता के लिए करardi जंता को और कोई रात नहीं कहती है कि बेटी सुराप्षत है पर देश भरमी इस पर कितनी घटनाए हो रही है अब यह तो मैं नहीं कहूंगा कि हरा आदमी लाल टोपी वाला भी गुंडा होता है लेकिन हमारा यह कहना है कि जिस पार्टी में एक अनुसासन हो जिसमें पड़े लिखे सिच्छित व्यक्ति हों सरकारी सेवा करने वाले हों जिनोंने कानून का पा लिखा जो हमारे बीच में रहे और हमारी समस्यां को सुन सके क्योंकि जातबाद का मतलब तो यह कि जातबाद को बढ़ावा देना है अगर चंशेकर आजाद सत्ता में आते हैं और जिब मतपीटियां खुलेंगी और मतपीटियां खुलने के बाद हो सकता है कि आपकी किसम में रहके सेवा की है और बहुत से नेम प्रनेम यह बनाए जाते हैं जब अगर यहां की जंता मुझे चुनती है तो मैं जंता के स्वास्त का भी ध्यान रखूंगा मैं पूरी कोशिस करूंगा कि जंता हमारी इधर उधर कहीं दूर न भटके उसे ततकाल जुए स्वास्त स का सासन में रहकर आपने देखा कि सासन की लोग विकास निए कड़े इसलिए आप मैंदान में उतरी जो मैं पहले से ही इसके लिए मैं पहले से ही तैयार हूँ। तो हमारे आपकी सवाल न्यूजवल इंडिया की टीम से आप पिर्देश को और एटा वासियों क्या एक संदेश देना चाहेंगे जागरूप के लिए। मैं तो यही कहूंगा कि सर्फ उनको ही वो वोट करें न कोई यह राष्ट्य पार्टी या निर्दली है या अभी तत्काल की पार्टी है इंसान सही है जो आपके बीच में रहेगा आपके शुक्दुक्दर्द को सुनेगा आपके विकास के लिए काम करेगा आप उसी को पुखनीपूर पुलिस और स्वाट टीम की तरफ से सगन चेकिंग के दोलान तीन नफर अभ्युक्तों को गिरफतार किया गया है इसी के साथ ये पुलिस ने गिरफतार अभ्युक्तों के पास से भारी मातला में मादक पदार्ट और एक अदद अवैत तमंचा और दो अद दर्शकों विदान सभा चुनाओ नस्दीक आते ही सभी दलों ने मतदाताओं को रिजाने के लिए दावों और वादों की छड़ी लगानी शुरू करती है इसी कड़ी में सपानेता कैप्टन अर्जुन सिंग ने भी सपा के घोशना पत्र के सारे जीत का दावा किया है सपानेता कैप्टन अर्जुन सिंग से खास बातचीत की है हमारे सयोगी विजराठाओं क्या कुछ कहा है कैपटन अर्जुन सिंग आपको भी सुनवाते हैं प्रदेश की राजनीती में जिस तरह से इस समय माहुल है 14 फरवरी को जन्पत बदाईयों के अंदर मद्दान होना है और देखना यह है कि बदाईयों की राजनीती जो है कितना गर्मा रही है और यह माहु जो है कहां तक जाता है अगर बात करेंगे हम बदाईयों जन्मत की 117 विधान सवा की तो सपा से यहां पर कैप्टन और जोन सिंग जिनके लिए सपा ने भरोसाच जताया है और मैं उनसे बात करूंगा कि आने वाले समय में जो है जनता आप पर कितना भरोसाच जताएगी और जनता के बीच के आक्या वाद लेकर करके जा रहे हैं कैप्टन भी आप देखिए ऐसा आए जनता भर चुकी है फट चुकी है और ऐसा कोई समाज का आद भी नहीं है कोई वर्ग नहीं है कोई जाती नहीं है जो इस मौझूदा बीजेपी सरकार से तरस्त ना हूँ यूवा नौजवान जितना मेरा होगा इस समय मैं अपनी विदान सभाइब करूं तो बेरोजगारी ने हद कर दी रोजगार की जो इस सरकार बात करती थी बड़ा देंगे इतने लोगों को रोजगार दे देंगे जितनी थी नौगरिया वो भी चली गए उन्होंने का मेहं इस समय कि भुक्मरी की कगार पर इस विशेक जो सत्ता ने बहुत लेट जो है सीट खोली है तो क्या लगता है कि आते आते कहीं तो यह निर्वन बहुत सोच विप्षार करके हर सीट पर टिकेट वितरन हुआ है हमारे राश्टी एदेख्ष माननी अखलेश यादवजी ने मुझे भरोसा जताया, मुझे आशिरवात दिया, टिकेट देके मुझे यहां से विजैई भव का आशिरवात देके भेजा है तो वो चाते भी हैं और जानते भी हैं कि अब उत्तर प्रदेश की राजनीती में पड़े लिखे चेहरों का आना जरूरी है जो कुछ अच्छा करें, विकास की बात करें, बढ़िया काम करें, जिस पैटरन पे, जिस पात पे, जिस रास्ते पे माननी राश्य देश अखलेश यादवजी ने हमें चलना सिखाया, वो ही रास्ता हमारा है लोग कहते हैं कि जो पुराने इतिहासों में चला है कि तलवारों की धारों पर इतिहास हमारा चलता है, जिस और जवानी चलती है, उस और जमाना चलता है यूबा है तो यूबा एक बड़ी जो आज की पीड़ी है यूबा पीड़ी है और जिधर यूबा अपनी कमर कस लेता है उदर सत्ताइं और सरकारें पलट देती हैं क्या लगता है यूबा आपके साथ कितना है देखिए यूबा नौजवान वर्ग ही देश का भविश्य है और मैं ये समझता हूँ जितना यूबा नौजवान मेरा साथी है मेरे भाई बंदू है वो ये बात जानते हैं कि अब आने वाले समय में माननी राष्टिय देश अखलेश यादव जी ही इस देश को बचा पाएंगे इस प्रदेश को बचा पाएंगे और उनी को वो एक आ अश्वास है कि इनकी आस्था पर इनकी अपेक्षा पर मैं खरा उतरूंगा जो ये मुझसे भावना रखते हैं उस भावना को जोड़ते हुए इनके मानसम्मान में कभी कमी नहीं आने दूंगा और दातागंज को जिस रास्ते पर मैं विकास के रास्ते पर ले जाना चाह जो है जन्ता आपको चुनकरके 2022 में विधायक बनाकरके यहांसे लाती है तो किस चरह कमियाँ मैदान में किस तरह की आ रही है उनको ज обязal नहीं है जो अरूञ फ्तर प्रमानों कमी है वो हमारे छेत्र में कमी है यहां पर रोज्जगार का कोई साधन नहीं है बड़ी सबसे बड़ी परिशानी मेरे ख्याल से जो मैं महसूस करता हूं पूरे छेतर गुम्राओं में मुझे कई साल हो गए यहां पर यह जो छूटे हुए पशू है गाय है बहले इनकी सबसे बड़ी समस्या इस समय जो बिलकुल प्रायोरिटी पर हो गई है हर किसान किसी एक जाती का नहीं होता हर जाती का होता हर वर का वो परिशान हो गया बेहाल हो गया पूरी पूरी रात बिचारा जाक के हार में सोता है अपना खेत रखाता है और जिन गईयों को भगाता है उन गईयों के लिए बिचारा को वो भी उसको परिशानी होती ही कि भा तो हमारा जो है चुनावी मुद्दा क्या होगा इस समदि गेगे चुनावी मुद्दा जो राष्टी अधर्श छादर्फ Commerce अक्लेश águaधरव का है वोई हमारा है कोई विशेश उससे अलग नहीं है हम यह चाहते हैं जैसे मान लीजिए हमारे आश्याद एक जी ने जो पॉलिसी बनाई है जो मैनिफेस्टों बनाया है हमारी पार्टी का उसमें सबसे पहली चीज उन्हों ने कहा कि 300 यूनिट गरेलू बिजली फ्री 300 यूनिट बिजली का मैं समझता हूं दोड़ाइजार उपे की बिजली हर घर की मुफ इससे जारा बिजली तो शायद कोई घर में कोई मैंने अभी आपसे दो रहा जंता का इस समय किसानों का सबसे बड़ा बुद्दा छुट्टा पश्यूओं का है गायू का है जो उनके खेत में उनकी फसल बरबाद कर रहे हैं सबसे बड़ा मुद्दा मैं समझता हूं उसके बाद रोजगार का मुद्दा है उसके बाद मुद्दे हमारे यहां है यहां पर हद की ठानों में दलाली परिशानियां लोगों को बेवजे मुकदमेदारी अभी पड़सों हम पर भी मुकदमा लिख दिया गया है यह जो मंचाहे रूप से और मैं किसी जाती विशेश का नाम नहीं लोंगा उनके लोग करा रहे हैं य उनका यह मानना है कि पड़े लिखे लोगों की राजनीती में जरुवत है मैं दावे से बात कहता हूं कि कल को जब यहां की जनता मुझे पूरे मानसंमान से पूरे भरोसे से मुझे यहां से अच्छे मतों से जिता के भेज़ेगी तो वो जिम्मेदारी ना केवल मेरी वो स्वास के रूप में जिस भी सेवा से जिस भी भाव से जो भी मैं कर सकता हूँ अपने छेते की जनता के लिए वह मैं करूँगा बिलकुल ये थे हमारे साथ कैप्टेन अर्जोन सिंग समाजबादी पाइटी ने एक दातागंज 117 विधान सवा से एक बार इन पर भरोसा जताया है अब देखना ये होगा कि 14 फरवरी को जो मद्दान होता है तो वो किधर किसके पक्ष में जाता है कैमरा परसन बाहित के साथ बेजयराठा और न्यूजवर्ल इंडिया वद्धिया वद्धिया बलिया के पूर गाउं के सेलरा में बली राजबर की जमीन को हड़तने का मामला सामने आ है इतना ही नहीं पुलिस ने धंकी भी दी और कहा कि अगर सिगनेचर नहीं किया तो तुम्हें जेल भेजते गे पुलिस के धंकाने के बाद जेल जाने के डर से पेड़ित बली राजबर ने सिगनेचर करते है करते है कि साइब भंपाइस ने साइटाली जमीन लिये था बाबु जगिंदर सिंह से ओ जमीन हमको चक वहीं पर मिला था लेकिन हमारा भी जो विवक्षी है हमारा ही नमबार ज्यादा मालियत मिल दे कर हमारा जमीन हरप लिया है इसके बाद हम शिकंदा तूर से वहां भी नहीं गए फिर से बलिया गए वहां भी उसी तरह हम बहुत परशान हो गए नहीं यहां तक कि हमारा परिवार ठाने बिना हमारा खेटी उसी तरह है आकर चेक किया जाए में फरकाबाद के कमाल गंच में ठंड और बीमारी से धेर की मौत बदाय जा रहा है कि वो कई दिनों से सामुदाएक स्वास्तकिंद कमाल गंच के चक्कर काट रहा था अस्पताल पर शासन पर उसका इलाज ना करने का रूम भी लगा है यहाँ पर चौथे चरट में 23 फरवरी को मतदान होना है इसी कड़ी में 139 पूरन पूर विधान सभा से कॉंग्रेस परत्याशी ईश्वर दयाल पासवाद ने जहाँ परचा खरीदा है तो वही 130 बीसल पूर विधान सभा से बसपा परत्याशी अनीस एहमद खाने 128 बरखेडा विधान सभा से निर्दलीय परत्याशी कीरत सिंग ने तो वही 127 विधान सभा से मुनेंदर सिंग निर्दलीय परत्याशी ने परचा खरीदा है बता देए कि तीन फर्वही तक जिले में नामांकन प्रक्रिया चलेगी जिसको लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह से मुस्ताइब है जन्पत पीलिभीत की चारों विधान सभाओं के लिए आज नोटिफिकेशन हो गया है और नामांकन की प्रक्रिया चारी हो गई है आज सभी पॉलिटिकल पार्टीज के पदादिकारियों के साथ भी मेरे द्वारा पुलिस अदिक्षक महदे द्वारा बैठक करके जो भी माननी आयोग के निर्देश हैं आदर शाचार संहिता को लेके नामांकन को लेके वो उनको समझाए गए हमारी जो बैरिकेडिंग और अन्य विवस्थाएं है आरोज के चेंबर की जहां पे नामांकन होना है उसका भी हमने सुबह जायजा लिया है और सभी ड्यूटियांस मौके पे पहुच गई है सभी पुलिस कर्मी भी तैनात है और हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि बहुत ही है शांती पूर्ण तरीके से आयोग के निर्देश के करम में ये नामांकन प्रक्रिया पूरी कराएंगे और उसके आगे चुनाओ भी उसी तरीके से रहेंगे मैंनपुरी मार्ट साल की मासूम के साथ दुशकर्म का मामला सामने है पुलिस नारूपी को गुरफतार कर लिया कि यहां कल एक आठ बरसे बच्ची के साथ जो मदर्शे में पढ़ने के लिए जाती थी उसके साथ वहां पर जो मौलवी था उसके द्वारा दुशकर्म किया गया है ठाने पर सूचना प्राप्ट होने पर मुकदमा प्रविकरित किया गया है और जो इसमें नामित अभ्यूप थे उसको गृपतार कर लिया गया है पुर्व गेंद्रे मंत्री आर्पियन सिंग हाल में कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गया अर्पियन सिंग के बीजेपी में जाने के बाद कॉंग्रेस की नेता सुप्रिया स्रीनेत और यूपी कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अज्यकुमार लल्लू ने करारा प्रहार किया है उत्रप्रदेश कॉंग्रेस अधिक्ष अज्यकुमार लल्लू ने आर्पियन सिंग पर बड़ा रोप लगाया उन्होंने कहा कि बीजेपी ने आर्पियन सिंग पर चारित कर रहे हैं कि मैं बीजेपी में जाने वाला हूँ लल्लू ने कहा मैं साफ कर दूँ कि मेरे खून के एक एक कत्रे में राहुल गांधी कॉंग्रेस पार्टी का एहसान है मैं राहुल गांधी का सिपाही बनकर काम करता रहूँगा और जब तक जियूँगा कॉंग्रेस पे रहूँगा कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजरकुमा लल्लू ने आर्पियन पर हमला करते हुए कहा कि नई कॉंग्रेस में संगर्श करने वाले ही रह सकते हैं यूपी के जमीने मुद्दों पर राहुल और प्रियंका गांधी के साथ हजारों कारकरता दिखाई देते हैं लेकिन आर्पियन सिंग कभी नहीं लिखे वही तंच कस्ते हुए लल्लू ने कहा कि वो राजा है और उन्हें मेरी जैसी चोटी विरादरी के करीब आढ़ी का कॉंग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बनना रास नहीं आ रहा आपको इतने बड़े प्रत पर कांग्रेस पार्टी ने पहुचाने का काम किया आपको कांग्रेस पार्टी ने प्रदेश सद्येज बनाने का मोका दियाब नहीं बने आप जहारकन के प्रभारी बने आपको जहारकन का प्रभारी बना एक इसीसी का इंचार्ज बनाया क्या कमें कीया कांग्रेस पार्टी ने आप करते हैं कि सहें थुआरों की इंच्शा को रही है सब्सक्राइब बदेद कि यह की मेरा बैथि हुई है निकाला कर उनका नेलों कि Сी सी के मिंबर है जिसको पिछले जातिका होने के बाद पिछला काने में सर्मातियों वो पिछलों का नेता नहीं हो सकता आपको चीडिस बात का है कि कांग्रेश पार्टी ने अधरी राहुजादी जी ने गरीब मेजदूर के बेटे को प्रदेशन देच मना दिया एक सामान परिवार को अधर्च मना दिया गाओ के गवार को अधर्च मना दिया एक संगर्श करने वाले को अधर्च मना दिया एक मदेशिया कांदू परिवार जिसके परिवार के लोग नमग बेखते हैं जिसके परिवार के लोग चाह समोसा पकोरी बेखते हैं जिसके परिवार के लोग ठेला खुंचा चलाते हैं भूजा मंफली बेखते हैं जिसके परिवार के लोग पान की दुकान करते हैं इसलिए इसलिए आप आरोप लगा रहे हैं इसलिए आप पार्टी छोड़ दिए राजा महाराजा लोग चाहे यह रहे चाहे जितन प्रसाद रहे इसलिए दिक्कत है कि कंजोर और मजलूम है गरीब परिवार के प्रिशने परिवार के बेटे को अंत्यज बना दिया यह रास नहीं आ है सबने संगर्ष किया है अब आरा मैसो तलब की पार्टी नहीं है यह बता दे अधरी आर्पियान सिंग जी दो साल में जिदिन प्रसाद जी बता दे हात रस में उन्नाव में साजहापुर में घटना या दिवासी निर्म भायों की निर्म मत्या हुई सवक्पर कांग्रेस पार्टी नहीं एक भी बार सलक पर एक भी मुकद में इनके उपर एक बार भी जेल गए हो झाल